दोस्तों यदि आप रोहित शर्मा के कप्तान बनने से खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें भारत और श्रीलन्का के बीच धर्मशाला में खेले जा रहे पहले वंडे मैच के साथ रोहित शर्मा पहली बार टीम इंडिया की कप्तानी कर रहे हैं रोहित शर्मा भारत के 24-वे वंडे कप्तान और सभी फॉमिटों के हिसाब से 49-वे भारतिय कप्तान है रोहित शर्मा के कप्तान के तौर पर पहले वंडे मैच में श्री लंका ने टॉस जीता है और पहले गैंदबाजी करने का फैसला किया है कौर तलब है कि रोहित शर्मा को इस सीरीज के ये टीम इंडिया का कप्तान इसलिए बनाया गया है क्योंकि नियमित कप्तान विराट कोहली ने श्री लंका के खिलाफ वंडे और टीबी सीरीज से ब्रेक लिया हुआ है इस तरह से रोहित शर्मा दोनों वंडे और टीबी सीरीज में कप्तानी करते नजर आएंगे रोहित ने कहा कि हम पहले बल्लेबाजी ही करना चाहते थे धूप खिली हुई है और पिछ बल्लेबाजी के ये बेहत शांदार नजर आ रही है टॉस हारने का अफसोस नहीं है शुरुआत में गेनबाजों को मदद मिल सकती है शुरुआती ओवरों में संभल कर खेलने की जरूरत होगी और इसके बाद हमें बड़ास को खड़ा करना होगा भारत की कप, तानी करना एक बड़े सम्मान की बात है मेरे लिए ये एक चुनौती होगी हमारी टीम में कई बड़े खिलाडी है और मुझे पूरी उम्मीद है कि हम आज कुछ अच्छा करेंगे हमारी टीम में आज 6 बल्लेबाज, 1 और राउंडर, 2 स्पिनर और 2 तेज डेनबाज खेल रहे हैं श्रीलंका की टीम ने भी बंडे सीरीज में परेरा को कप्तानी सोपी है टॉस जीतने के बाद परेरा ने कहा कि हम पहले गैनबाजी करना चाहेंगे पिछ बल्लेबाजी के लिए अच्छी नजर आ रही है और हम लक्ष्य का पीछा करेंगे कुछ खिलाडी चोट के बाद वापस आ रहे हैं और ऐसे में हम एक टीम के रूप में शांदार खेल दिखाना चाहेंगे